ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में अक्टूबर महीने के कौन कौन से 300 रुपीस के दर्शन टिकट ऑनलाइन के संस्थान के और संस्थान के बाहर आपको अवेलेबल होता है उसके बारे में जानेंगे। साथ ही कल रिलीज होने वाले अक्टूबर महीने के Srivari Seva के बारे में भी जानेंगे, तो अंत तक बने रहें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत सारे भक्तों को अक्टूबर के 300 रुपीज के दर्शन टिकट नहीं प्राप्त हुए हैं। उन भक्तों को ये बता दें कि अभी भी बहुत सारे चांसेस हैं आपको 300 रुपीज के दर्शन टिकट लेने का। सबसे पहले तो होमम का टिकट आप ले सकते हैं। हालांकि एक टिकट 1600 का रहता है ऑनलाइन, जिसमें दो लोग जा सकते हैं। पहले आपको होमम अटेंड करना पड़ता है जिसका कॉस्ट 1000 है, और 600 में दो लोग दर्शन टिकट ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है ऑनलाइन में। यानी आप उस प्रिंट आउट को अगर दिखाते हैं उसी दिन होमम जिस दिन आप अटेंड हो रहे हैं, 9 से 11 सुबह होमम अटेंड होना पड़ता है और उसी दिन दोपहर 3 बजे आप डायरेक्टली tirumala जाकर उस प्रिंट आउट को दिखाकर, जिसमें सील होना चाहिए, होमम आपने अटेंड किया उसका सील होना चाहिए, उस सील को दिखा के दो लोग 300 रुपीज के एंट्री से एंटर हो सकते हैं। तो ये एक मार्ग है अक्टूबर महीने के दर्शन टिकट प्राप्त होने के लिए। थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा, लेकिन 1600 में दो लोग उसी दिन दर्शन कर सकते हैं। अक्टूबर महीने के लिए जो होमम टिकट्स रिलीज होंगे संस्थान के ऑफिशियल वेबसाइट में, वो होंगे सितंबर 25 से लेकर 27 के बीच में। तो हमेशा अपडेट्स को फॉलो करें। अगला जो मेथड है वो है Apsrtc और Tsrtc, यानी टूरिज्म के कोटा में भी संस्थान कुछ दर्शन टिकट्स टूरिज्म कोटा में रखता है। ये दर्शन टिकट भी बिल्कुल वैलिड दर्शन टिकट है, इसमें कोई भी आपको फ्रॉड नहीं होता है। Apsrtc और Tsrtc में आपको बस टिकट पहले बुक करना पड़ता है और आपको हर रूट में ये दर्शन टिकट नहीं मिलता है, कुछ रूट में दर्शन टिकट्स मिलते हैं। तो पहले बस टिकट को बुक करके आपको दर्शन टिकट बुक करने का मौका मिलता है। पर पर्सन 300 रुपीज प्लस बस चार्ज, चाहे वो एसी हो या नॉन एसी, उस हिसाब से आपका टोटल कॉस्ट पड़ता है। यहाँ पर आपको बस में ट्रैवल करने की आवश्यकता नहीं है। बिना ट्रैवल किए भी आपके पास जो प्रिंट आउट रहेगा उसको आप डायरेक्टली tirumala जाकर वहां पर बार कोड से स्कैनिंग होता है, जहां पर उन्हें पता चलता है कि ये बस टिकट Apsrtc या Tsrtc के थ्रू से आया हुआ है। तो उनका बार कोड सिस्टम है जिससे कि वो वैलिडेशन होता है। तो इस तरह से भी आप अक्टूबर महीने के दर्शन टिकट प्राप्त कर सकते हैं। अभी जो रिलीज हो चुके हैं वो अक्टूबर फर्स्ट वीक तक Apsrtc और Tsrtc में टिकट्स रिलीज हो चुके हैं। आगे आने वाले दिनों में बाकी के टिकट्स रिलीज होंगे। जैसे ही वो टिकट्स रिलीज होंगे आपको इस चैनल में सारे अपडेट मिल जाएंगे। इसके अलावा अक्टूबर महीने के Srivari Seva के टिकट्स रिलीज होने वाले हैं। ये वॉलंटरी सेवा है, यानी स्वच्छंद सेवा, जो बिना कोई पैसा लिए भक्त करते हैं भगवान की सेवा। तो ये सेवा ब्रह्मोत्सवम टाइम के लिए रिलीज किया जा रहा है। तो ब्रह्मोत्सवम का कोटा अलग होता है, नॉन ब्रह्मोत्सवम का कोटा अलग होता है। दोनों में डिफरेंस ये है कि जो लोग ब्रह्मोत्सवम में सेवा करने वाले हैं उनका एज लिमिट 18 टू 50 इयर्स रहता है और नॉन ब्रह्मोत्सवम का जो एज लिमिट होता है वो 18 टू 60 इयर्स होता है। तो ब्रह्मोत्सवम कोटा जो अक्टूबर महीने का है वो कल रिलीज होने वाला है, यानी 27 जुलाई को सुबह 11 बजे जनरल सेवा tirupati और tirumala के लिए, दोपहर 2 बजे नवनीत सेवा और दोपहर 1 बजे परकामनी सेवा। इन सभी सेवाओं के डिटेल्स, साथ ही इन सेवाओं को किस तरह से बुक किया जाता है उसकी भी डिटेल्स वीडियो में अलग से हमने बताया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जरूर चेक करें। साथ ही Apsrtc और Tsrtc में किस तरह से हम बुक कर सकते हैं 300 रुपीस के दर्शन टिकट और बस टिकट, उसकी भी जानकारी हमने दी है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई कार्ड में आपको मिल जाएगा, इसे भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना बहुत जरूरी है। अगर आपने ऑनलाइन में कोई भी महीने का दर्शन टिकट लिया हो, Apsrtc और Tsrtc के बस टिकट्स आप कभी भी ले सकते हैं। संस्थान के ऑनलाइन दर्शन टिकट का Apsrtc और Tsrtc दर्शन टिकट का गैप मेंटेन होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। तो एक ही महीने में आप Apsrtc, Tsrtc के थ्रू से दर्शन टिकट ले सकते हैं और उसी महीने में आप संस्थान के भी 300 रुपीज के दर्शन टिकट से दर्शन टिकट ले सकते हैं अगर आप दो बार दर्शन करना चाहते हैं। इसके साथ साथ ऑफलाइन में भी रोज दर्शन टिकट मिलते हैं, अक्टूबर में भी मिलेंगे, लेकिन वो पूरी तरह से रश पर डिपेंडेंट है। साथ ही ब्रह्मोत्सवम का भी टाइम है जो कि अक्टूबर 4 से लेकर अक्टूबर 13 तक चलेगा, इसीलिए इस समय ऑफलाइन टिकट के भरोसे आना थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा ऑनलाइन दर्शन टिकट लेकर ही tirumala या tirupati तक जाएं। साथ ही बिना दर्शन टिकट के भी हर दिन आप दर्शन कर सकते हैं, लेकिन वो भी पूरी तरह से रश पर डिपेंडेंट रहता है और बहुत घंटे लग जाते हैं दर्शन के लिए। तो इन सभी पॉइंट्स को याद रखें और उसी हिसाब से अपनी यात्रा प्लान। आशा करती हूँ ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे होंगे। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।